बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हम चैप्टर नंबर फोर पढ़ रहे थे the quest for political settlement और आज जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो होगा restructuring of Muslim League 1937 to 1939 Muslim League की तंजीम नौ, यानी muslim league की नई तंजीम। इससे पहले जितने भी मुस्लिम पार्टीज़ थे या muslim league थे, वो जो है डिसयूनाइटेड थे या इनमें मिसअंडरस्टैंडिंग थी, गलत फहमियाँ थी, जिनकी वजह से मुस्लिम जो है वो इलेक्शन हार गए थे। ठीक है? अब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कांग्रेस की जाबिराना हुक्मरानी से फ़ायदा उठाकर उन्होंने अपना पैगाम मुसलमानों तक पहुँचाने के लिए एक मुहिम का आगाज़ किया। उन्होंने एक कैंपेन चलाई। न सिर्फ़ आम मुसलमान बल्कि ज़मींदारान भी कांग्रेस के हुक्मरानी से बहुत मुतासर हुए थे। यहाँ पे मुतासर का मतलब है कि वो बहुत बहुत से मसाइल का शिकार हुए थे। किस लिए? क्योंकि कांग्रेस जो है वो उनकी हुक्मरानी बहुत जाबिराना या जुल्म करते थे उन पर और हिंदू अक्सरियत के नुकसान इनके सामने आया हुई, यानी मुसलमानों को इनके साथ तआवुन करने का और उनके नुकसानात का अंदाज़ा हुआ था। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ख़ुद इस मुहिम की सरबराही की और muslim league के हर कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। इनके जितने भी इंटरव्यूज़ थे, वो सारे अखबार में शाया हुए और इससे मुसलमानों को ख़बर हुई और मुसलमान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की और इज़्ज़त करने लगे। जितने मुसलमान सियासी पार्टीज़ थे, वो सारे मुत्तफ़िक़ हुए और इत्तफ़ाक़ कर गए और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सरपरस्ती को कबूल कर लिया। वो मुसलमानों की अलामत, इनके ख्वाब और उम्मीदों को एक अलग पहचान देना चाहते थे। जिन्ना की शोहरत बहैसियत रहनुमा और उनकी सरपरस्ती ने उन्हें कायद आज़म का दर्जा दिया, यानी उन्हें एक ग्रेट लीडर का ख़िताब मिला और सारे मुसलमानों ने मुसलमानों ने उनकी लीडरशिप को कबूल किया। तो आज का था ये lecture. Thank you so much.